कबीर साहब कहते हैं कबीर पिछले पाप से हरी चर्चा नासु आवे और कहुंग है चर्चा चलते हैं लटके लेगा अरना कोई और चर्चा सुरू कर देगा अचा सुन एक बात सुन मेरी वो फुलाना काम वाश्यों था जैसे आप कोशिस करते हो को रिष्टेदार भाई, ब वो फुलाना कोउने बहान चार्चा सुनाते हों, दो सेकंड सुनता है फिर उजता यह था थृघ्चा रहता worst ना वो तके और यह काम आप को बाताना चाहते हैं, और तीसरा कहते हैं मुझे काम याद आगए फिर मलूँगा, फिर मिलूँगा उठकर चल जाएगा कबीर बगवान बताते हैं कि कबीर पिछले पाप ते जिनके पाप घणे बढ़ गे हरितरता ना सुआवे अच्छी नहीं लगेगी और के उंगे के उठतले ना ओर बात बनावे तो ये उस व्यक्ति के लक्षन है जो पिछले जनम के पापों से ज्यादा गरस्त है सिधा ही व तो उसके अंदर बक्ती प्रवेश करना बढ़ा कठिन होता है लेकिन हो जाती है उसको थोड़ा ज्यादा समय लगेगा इस ग्यान को समझने में और सुरुवात एक बार हो जाती है दीरे-दीरे किसी ना किसी जनम है तो वह हो ही जाती है एक काग भुसंड नाम के अपने प भाहन माने जाते हैं इन दोनों की एक बार आपस में चर्चा हुई काग भुसंड कैसे है उनका बाकी का सरीर मनुष सदर से है लेकिन चौच और उपर का हिसा जो मुह है वो कवे का है उसको काग भुसंड कहते हैं इन दोनों की आपस में एक बार चर्चा हुई काग भुसं जी आपके पास बैठने से मुझे बहुत सांती मिलती है आपने यानि ये बगती विधी और ये अमरतव क्योंकि काग बुषण जी की काफी लंबी आयू होगी है काफी प्रल्य उसके सामने हो चुकी है अभी वी वो विद्मान है तो उसके लिए पुछा के आपको ये कैसे प मैं एक बार बीस वर्स की उमर थी मेरी और एक बहन कर अकाल गिर गया हम भाई बहन थे मेरे से छोटे मेरे भाई बहन थे उस अकाल के दुरान वो भूक सैंटी काह कर सके उनकी मर्तु होगी मेरे माटा-पिता की भी मर्तु होगी वो भी भुग से नहीं कर सके मैं यूँआ था जिस कारण से मैं उस अकाल को जहल कर माटा-पिता परिवार के नास होने के बाद उस अक्सेथर को छोड़ कर मैं औवन्त का नगरी में चला गया वहां अकाल नहीं था उस से पहले मेरे असंक जनम चले गए मन उस जीवन मन बरबाद कर दिये कभी मन भगती नहीं की क्योंकि वो पिछले जनम मुझे अब मेरी दिवद्रिश्टी खुल जाने से नजर आ रहे हैं कि पिछले मानो सीरी वन कैसे वरबाद किये थे तो बतारा के पिछले जनम मैंने बहुत नास कर दिये और एक जनम जो मेरा हुआ माता पिता मेरे भाई बेन मर गे भूक शितरब कर ऐसी खिली फलवाडी थी हमारे गर की सारे भाई बन खुसी खुसी रहते थे और एक वरस में ऐसी जुलम गिर गया ऐसा कहर तूट गया हमारा नास हो गया मैं सोचने पर विवस हो गया कि ये क्या जीवन है कल तक हम कैसे खुसी मंगल से रहते थे प्यार करते थे कहां गई आजमा टकर मार लिया रो लिया सारा कुछ कर लिया वो मिल नहीं रहे ये खाक जीवन है कहां रह रहा हूँ मैं ऐसे करते करते एक मंदिर के अंदर एक पंड़त जी बगवान शिव का पुजारी था मैं वहाँ चला गया उसको अपना दुख रोया द्यालू था ब्रामन मुझे सीने से लगा और कहा बेटा यहां तो ऐसे ही कहर गिरते हैं आप भगती कर लो स्वरग में चले जाओगे वहाँ दुख नहीं है ब्रामन को ग्यान स्वरग तक का ही था और कहा बेटा तूं दिखसा ले गरू बनाए बगर मोक्स नहीं होता अब काग बुषन बता रहा है के मेरे इतने पाप थे पापी के पिछले जनम जनम के कभी बगती सुरू नहीं करी थी मेरे अंदर बगती परवेश करने में च्छै महिने लगे लगातार संथ के साथ रहने में अब च्छै महिने तक मैं मंदिर में रहा रोज उनकी कथा सुनता वचन सुनता पर नाम लेन की इच्छा कदी मैंने व्यक्त नहीं की गुरू जी कहते मातमा जी के बेटा दिखसा ले ले मैं कान ना पैके टाल जाता ना हा कहता ना ना कहता और दिखसा उसी को परफुलित होती है जो सवीच्छा से अपनी एक लगन से पराप्त करता जबरदस्ती दिया हुआ ग्यान नाम काम नहीं करता तो उस पंड़ जी नहीं इसलिए उसको जोर नहीं दिया छै मेंने के बाद कहता लगाता रसत संग सुनने के बाद मुझे पापी के कुछ पाप नर्म हुए और तब मैंने दिखसा पराप्त की दिखसा पराप्त करके कुछ दिनों के बाद फिर मेरे अंदर एक बकवाद भागी जो गुरुजी कसा सुनाया करते हूँ मुझे भी याद होगी मैं युवा था गुरुजी वर्द होगे थे मेरी आवाद में कसक थी जितने भी सुरोता थे अब मेरी तरपा करसित होगे के और कहने लगे हो आप तो गुरुजी से भी बड़ याद ग्यान सुनाते हूँ अपने अत्माँ यहां मार काता पराणी इस ग्यान को सुनका कोई वक्ता बने बैठा है गार्दस उसके परसंसक हो जाएंगे वो भी अपना नास जीवन करेगा अब ग्यान पराणों का था बढ़ यार गटिया क्या हो गया समय गुरुजी से बढ़ या सुनाने लग गया हो तो यहां मार खाते है सुरता भी और भगत भी मार खाते है मान बढ़ाई चा जाती है सबसे बढ़ी दुस्मन अजीव की एक दिन मैं बैठा था कथा कर रहा था सुरता बैठे थे गुरुजी आये मंदिर में अपने घर से मैंने खड़ा हो कर सतकार नहीं किया क्योंकि मैं अपनी बेज़ती समझू था कि खड़ा होंगा तो सब का अट्रेक्शन उदर गुरुजी की तरफ हो जाएगा अब मैंने बैठे बैठे दरसन कर लिए ऐसे थोड़ा सा नाम मत तरसा सिर जुकाया खड़ा नहीं हुआ मैं अब गुरुजी ता आये थे अपना लगे पूजा पाठ करने मंदिर में एक कुणे में बैठकर वाकासवानी हुई मंदिर में कहरे दुस्ट तुने अपने गुरु का अनादर किया है तुझे एक लाख वरस के लिए नर्कम डालता हूँ भगवान सिव की आकासवानी हुई क्योंकि ब्राह्मन सिव का पुजारी था अब वो आकासवानी सुन ली गुरु जी ने उसने कहा रहे बेटा भुसंड उसका नाम कुछ और था उसमें बेटा भगवान क्यो नराच हो गया तेरे से गुरु जीन नहीं धान दिया कि इसने मेरा आदर किया या अनादर किया संत के विशे में एक बाणी कही है गरीबदास साहिब जीने कि आदर अनादर करो को ना कोई मम संत सरन जग्द जान छोई अब संत यह नहीं देखते आदर अनादर को लेकिन सिस को हानी गणी हो जाती है जो आदर नहीं करता है नियमित नहीं रहता तो उस गुरू ने पूछा बेटा क्या गलती करती बगवान आप से क्यों रुष्ट होगे अक्षमा यहां से नाकर दयालू है बगवान माप कर देंगे तेरे को और खुद भी अर्द की यह अच्छा है आपका गलती होगी बालक है अक्षमा करो तब उसने आकासवानी की फिर दोवारा बगवान सीव ने जब ये निकमा विक्ती अपने गुरू का आदर नहीं करता तो मेरा क्या आदर करेगा गुरू एक रिहरसल करनी होती है गुरू जी को बगवान की तरह मान कर क्योंकि हम जैसा विहार गुरू जी के यहां कर रहे हैं तो परमातमा इस रूप में आपको वहाँ उपर जा करके आपकी प्रिक्षा लेगा एक सचान है मान सरूर पर तो जैसा भाव आपका यहां वैसा वहाँ होगा जैसे सौपन में होता है तो वहां से वापिस आने के ब भगवान से कर रहे हूं तो इस परकार ना करने से तब उसने कहा कि इसने आपका अनादर किया आपका नहीं मेरा अनादर किया इसको एक लाख वरस तक नरकमा डालूँ पिर काफी समय तक हाथ जोड़े रहा ब्रामन आपका बच्चा है वक्ष दोदाता बालक है गलती होगी रहे तो भी मांग माफी बच्चे माफी माफी लेकिन फिर आकास वानी हुई कि मेरा वचन ना खाली जाई यम के लोग चलो रहे भाई अब काफ बसंड कहता है कि मेरी मर्तू होगी मैं नरकमा डाल दिया गाए एक लाख वरस तक लेकिन थोड़ी बहुत जो कलम चड़ी थी थोड़ी बहुत बग्ती प्राहरं की थी प्रात्विक उसका लाब मिला गले जनमे मुझे मनुस्यून मिला लाख वरस नरकमा बहुग करता है तो काफ बसंड कहता है कि गुरूड जी मैंने दुख नहीं मानिया संद के उस कूवचन का और उसने स्राफ दे दिया मैंने हाथ जोड़ी कर ये कहा कि है मारसी जी दास पर गलती बन गई मैं नीच वेक्ती हूँ मैं करम हीन हूँ तभी तो ऐसी भासा मैं आपके साम ने बोल गया मेरा दुर भाग गया था एक दया करियो दया लू कि मैं किसी जनम में से चंडाल के पैदा हूँ पर आप बगवान की भक्ती ना भूल पड़े ये दया करते हूँ मुझे तो ये आशिरवाद दे दिया लोमस्रिशी ने